बीडे एस पी एल 14 साल छोटी शिप को डेट कर रहे हैं इमतियाज जली, पाकिस्तानी मॉडल के साथ भी था अफेयर रॉक अस्टार, जब वी मेट, हाईवे और जब हैरी मेट से जल जैसी फिल्में निर्देशित कर चुके इमतियाज जली का 16 जून को जन्म दिन है इमतियाज 16 जून को 46 साल के हो जाएंगे इमतियाज बिहार के दर्भंगा के मुस्लिम परिवार से तालुक रखते हैं बॉलेवुड में लीक से हट कर हिट फिल्में देने वाले इमतियाज के बारे में आईए जाने ही कुछ दिल्चस्प बातें बॉलेवुड में जब भी मेट और रॉकस्टार जैसी मूवी से अपनी धाग जमा चुके इमतियाज अली हाल ही में अपने अफियर के कारण काफी चर्चा में है इमतियाज मास्टर शेफ उस्ट्रेलिया सीजन छे की कंटे स्टेन सारा टोड के साथ अफियर की खबरों को लेकर चर्चा में है सारा इमतियाज ये 14 साल छोटी हैं और एक बच्चे की मा है इमतियाज और सारा दोनों ही एक बार शादी कर चुके हैं सारा की शादी पहले दविंदर गार्चा से हुई थी और उनका दस साल का एक बेटा भी है इमतियाज भी प्रीती अली से शादी के बंधन में बंधे थे लेकिन 2012 में दोनों अलग हो गए थे इमतियाज अली ने अपने करियर की शुरुआत हिंदी सीरियल्स नैनांद कुरक्षेत्र और इमतिहान के डायरेक्शन से की थी इमतियाज अली की डायू एक्टर के और पर पहली सोचा ना था थी लेकिन अब है देओल और सोहा अली खान स्टारर यह फिल्म बॉक्स आफिस पर कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई इमतियाज अली एवरग्डीन एक्टर दिलीब कुमार के बहुत बड़े फ्यान है और इमतियाज के मताबिक दिलीब कुमार ऐसे एक्टर है जिनके द्वारा सिर्फ देखे जाने पर ही कोई भी एक ट्रेस काम सकती है खबरों के मताबिक इम्तियाज पाकिस्तानी एक ट्रेस इवान अली के साथ रिलेशनशिप में थे और 2014 में दोनों का ब्रेक अप हो गया इससे पहले इम्तियाज का अपनी पत्नी से 2012 में तलाख हो गया था इम्तियाज की आखरी फिल्म जब हैरी मेट से जल रिलीज हुई थी शारोखान और अनुषका शर्मा स्टारर ये फिल्म कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई थी फिल्म रोखास्टार की रिलीज से पहले इम्तियाज में नर्गिस फाक्षी को पब्लिक में ना दिखने की हिदायत दी थी क्यूंकि नर्गिस बॉलिवर्ड के लिए नयाच चेहरा थी लेकिन रणबीर और नर्गिस के बार-बार पब्लिक में जाने की वजह से ये सरप्ट्राइज फीका रह गया रणबीर कपूर के साथ रोखास्टार और तमाशा जैसी फिल्म में डायरेक्ट करने वाले डायरेक्टर इम्तियाज अली ने कहा था फ्लर्ट के मामले में रणबीर डिजास्टर हैं इम्तियाज ने कहा था कि रणबीर फ्लर्ट करने की कोशिश जरूर करते हैं लेकिन वे इतना नर्वस हो जाते हैं कि सारा खेल ही खराब हो जाता है